नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 8 SST सामाजिक विज्ञान की Worksheet नंबर 27 यानी कार्यपत्रक संख्या 27 को। यह आपकी 3 November 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस बेहद इंपॉर्टेंट वर्कशीट में हम सिविक्स के अपने चैप्टर भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण है इसको पढ़ना जारी रखेंगे। ये इस चैप्टर का सेकेंड पार्ट रहेगा, यानी इस वर्कशीट में भी हम भारतीय संविधान की बात करेंगे और उसकी कुछ मुख्य जो विशेषताएं उनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस वर्कशीट में हम बात करेंगे संसदीय शासन प्रणाली की कि वो हमारे देश में कैसे कार्य करती है, साथ साथ बात करेंगे कि संविधान के द्वारा शक्तियों का बंटवारा कैसे किया गया है, सरकार के कितने अंग होते हैं और उनके क्या-क्या कार्य होते हैं। तो ये सब कुछ हम इस वर्कशीट में समझने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की, और सबसे पहले हम बात करेंगे संसदीय शासन पद्धति की। ये क्या होता है कि संसदीय शासन पद्धति का मतलब, जैसे कि थोड़ा सा आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे संसद होती है, जहाँ पर भी संसदीय शासन पद्धति होती है तो हमारे देश में संसद है और वही मुख्य तौर पर सरकार को चलाती है। कैसे चलाती है? क्योंकि उसी में से प्रधानमंत्री, उसी में से मंत्री चुने जाते हैं। अब वहाँ पर प्रधानमंत्री और मंत्री तो चुने जाते हैं, ये तो ठीक है, लेकिन वहाँ लोग कैसे पहुँचते हैं ये हम यहाँ पर समझेंगे। तो भारत का जो संविधान है वो अपने सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है। अब यहाँ पहले तो संविधान को समझना कि संविधान क्या होता है। संविधान मतलब किसी भी देश अथवा संस्था को चलाने के लिए हमें कुछ नियम, कायदे, कानूनों की आवश्यकता होती है, उसे हम संविधान कहते हैं। जैसे आपका स्कूल है तो वहाँ भी संविधान है, स्कूल जाने का टाइम आपका फिक्स है, डिपार्चर टाइम आपका फिक्स है, कौन सा टीचर किस क्लास का इंचार्ज होगा, कब किस सब्जेक्ट का पीरियड लगेगा, फिक्स है ना, वो आपके स्कूल का संविधान है। हर घर का भी संविधान होता है, वो अलिखित होता है, लिखा हुआ नहीं होता। जैसे किसी घर में जो डिनर है वो 7 बजे बन जाता है, किसी घर में वो डिनर 12 बजे बनता है। लंच का टाइम किसी घर में कुछ अलग है, कुछ अलग है, सोने का टाइम, टीवी देखने का टाइम, हर घर के अपने रूल्स होते हैं ना। तो स्कूल वो आपके घर का संविधान होता है, जैसे स्कूल का संविधान है वैसे ही घर का है, ऐसे ही हर देश का भी एक संविधान होता है। तो हमारा जो संविधान है, भारत का संविधान है, वो सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार देता है, यानी कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया गया। संविधान सभा के जो सदस्य थे उनको लगा कि हमारा जो स्वतंत्रता संघर्ष था उस दौरान भारतीय जनता ने वयस्क मताधिकार का प्रयोग करने के बारे में बहुत कुछ सीखा था। यानी कि हमने जो संघर्ष किया था तब हमने इतने समझदार हो गए थे कि हमने ये समझा था कि हर व्यक्ति के पास वोट डालने का अधिकार होना चाहिए, हर व्यक्ति के पास, और इसीलिए हमने वयस्क, जो वयस्क मताधिकार है उसको अपनाया था। जो वयस्क मताधिकार है इसको हम सार्वभौमिक मताधिकार भी कह सकते हैं। अब ये सार्वभौमिक मताधिकार का मतलब ये होता है कि सभी देश के सभी नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के वोट डालने का अधिकार देना। अपने देश में क्या है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। हमारे देश में बिना किसी भेदभाव के सभी लोगों को वोट डालने का अधिकार प्राप्त है, सभी लोगों को। कुछ कंडीशन अप्लाई है यहाँ पे, जैसे किसी को वोट डालने का अधिकार मिलेगा तो उसके लिए 3 कंडीशन होती है। पहला, वो भारत का नागरिक होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश का आकर के कहे कि मुझे वोट डालना, तो ऐसा नहीं है, वो भारत का नागरिक होना चाहिए, पहली चीज़।
दूसरा, उसकी आयु 18 वर्ष या 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। और तीसरा, वो पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए। इसके अलावा बाकी सभी को एक समान रूप से वोट डालने का अधिकार दिया गया है, चाहे वो किसी भी जाति, भाषा, रंग, रूप के हो, चाहे वो किसी भी लिंग के हो, किसी भी आधार पे कोई भेदभाव नहीं किया जाता। तो ये हमारे यहाँ पर क्या है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। तो यहाँ पर बिना किसी भेदभाव के हर नागरिक है वो अपने प्रतिनिधि को चुन सकता है। अपने यहाँ पर क्या है, लोकतंत्र है। लोकतंत्र क्या होता है? लोगों का शासन। लोक जमा में तंत्र, यानी कि लोक का अर्थ हो गया लोक और तंत्र का अर्थ हो गया शासन। अपने देश में लोकतंत्र है, हम अपनी सरकार को खुद चुनते हैं, अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं। तो प्रतिनिधि कहाँ जाते हैं? वो संसद में जाते हैं और वही सरकार को चलाते हैं। इसलिए संसदीय शासन पद्धति है, उसको हम जनता की शासन पद्धति भी कह सकते हैं, क्योंकि वास्तव में कौन चला रहा है सरकार? जनता चला रही है। क्योंकि जो प्रतिनिधि, जो एमपी जा रहे हैं बन करके संसद में, कौन चुन रहा है? हम ही तो चुन रहे हैं ना। तो इसलिए हम संसदीय शासन पद्धति को जनता की शासन पद्धति भी कह सकते हैं। तो ये भी हमारे संविधान की एक महत्वपूर्ण विशेषता है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक दिया गया है इस वर्कशीट में, वो है शक्तियों का बंटवारा। हमारे संविधान के द्वारा शक्तियों का बंटवारा है वो तीन अंगों में किया गया है। सरकार के तीन अंग है, उसमें शक्तियों का बंटवारा किया गया। सरकार के तीन अंग कौन से? विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। ये सरकार के तीन अंग है। इसमें विधायिका वैसे तो बहुत सारे काम है, जैसे बजट पास करना, बिल पास करना, विभिन्न मुद्दों के ऊपर बहस करना, लेकिन मुख्य जो इसका कार्य होता है विधायिका वो है कानून बनाना। क्या कार्य है? एक ही याद रख लोगे, कानून बनाना। दूसरा कार्यपालिका। कार्यपालिका का जो मुख्य कार्य है वो है कानूनों को लागू करना और शासन को चलाना, ठीक, यानी कि ये करते हैं कार्यपालिका। विधायिका को क्या होगी, आपकी जो संसद है या विधानसभा होती है राज्य में, वो विधायिका है। कार्यपालिका जो मंत्री है, प्रधानमंत्री है देश में, राज्य में जो हमारे मुख्यमंत्री होते हैं वो कार्यपालिका में आएंगे, जो मंत्री है वो कार्यपालिका में आएंगे। तीसरा न्यायपालिका। न्यायपालिका का मुख्य कार्य होता है न्याय की व्यवस्था करना, न्याय प्रदान करना। इसके साथ साथ ये कानून की व्याख्या भी करते हैं। तो ये हो गए इनके मुख्य कार्य। तो सरकार के कितने अंग हैं? तीन अंग है। कौन कौन से? विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। विधायिका का मुख्य कार्य कानून बनाना, कार्यपालिका का मुख्य कार्य कानूनों को लागू करना, न्यायपालिका का मुख्य कार्य है न्याय प्रदान करना। ओके, अब ये शक्तियों का बंटवारा ऐसे क्यों किया गया? तो शक्तियों का बंटवारा करने का एक मुख्य कारण है कि शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए। पहले क्या होता था राजतंत्र में? राजतंत्र समझते हो ना, राजा के बाद उसका बेटा, उसके बाद उसका बेटा, उसके बाद उसका बेटा, वो राजतंत्र होता था। जैसे मुगल वंश का अगर हम एग्जाम्पल लें तो बाबर का हुमायूं, हुमायूं का अकबर, अकबर का जहांगीर, जहांगीर का शाहजहां, शाहजहां का औरंगजेब, वो क्या था? राजतंत्र था। अब राजतंत्र में ये होता था कि एक ही व्यक्ति के पास शक्ति होती थी, जो चाहे वो कर सकता था, तो वो निरंकुश शासन था। अब लोकतंत्र में कि एक के पास अगर शक्ति रहेगी तो वो राजतंत्र में और लोकतंत्र में डिफरेंस कहाँ रह जाएगा। अब शक्तियों का कोई गलत उपयोग ना कर पाए, इसलिए हमने शक्तियों को बंटवारा किया। जैसे अगर मान लीजिए कि विधायिका कुछ गलत करती है या कार्यपालिका गलत करती है तो न्यायपालिका उसको रोक सकती है। ऐसे ही अगर कार्यपालिका गलत करती है तो उसको विधायिका रोक सकती है, अगर न्यायपालिका गलत करती है तो उसको विधायिका रोक सकती है। यानी आपस में इनको एक चेन से बांधा गया, एक दूसरे के ऊपर ये कंट्रोल रखते हैं। और ऐसा किस लिए किया गया? ताकि सत्ता का संतुलन बना रहे। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट, उसका कंटेंट। अब आगे दी गई हमें कुछ एक्टिविटीज़, कुछ एक्सरसाइज। सबसे पहले हमें एक एक्टिविटी दी गई, चलिए उसको सॉल्व करते हैं। उसके बाद हमें दी गई फोर इजी क्वेश्चंस जिनको हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे पहला दिए गए हमें कॉलम ए को कॉलम बी से मैच करना है। यहाँ है भारत में वोट डालने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है, तो ये हो जाएगा आपका पहला। कितनी वर्ष होती है? अठारह वर्ष होती है, सबको पता ना, ये आपका पहला हो जाएगा। उसके बाद दूसरा, राज्य की कानून बनाने वाली संस्था कौन सी होती है? कानून कौन बनाती है? विधायिका बनाती है, ये आपका दूसरा हो जाएगा। उसके बाद है राज्य के कानूनों को लागू करने वाली संस्था कौन सी होती है? तो ये हो जाएगा कार्यपालिका। राज्य के कानूनों की सही व्याख्या और न्याय प्रदान करने वाली संस्था कौन सी होती है? ये होती है आपकी न्यायपालिका। सिंपल सा है, इसको आप आसानी से कर लोगे। उसके बाद आगे हमें फोर और क्वेश्चन दिए गए, चलिए इनको सॉल्व करते हैं एक एक करके। पहला जो हमें प्रश्न दिए गए, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से आप क्या समझते हैं? तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का अर्थ है कि बिना किसी भेदभाव के सभी लोगों को एक समान वोट डालने का अधिकार होना, उसे बोलते हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। हमारे देश में है, बिल्कुल है। उसके बाद दूसरा हमें प्रश्न दिया गया, दूसरा प्रश्न है यहाँ पर कि संसदीय शासन पद्धति के जो संसदीय शासन पद्धति है वो जनता के शासन की पद्धति है, स्पष्ट कीजिए ऐसा क्यों कहा गया है? तो संसदीय शासन प्रणाली को जनता के शासन की पद्धति कहा जाता है क्योंकि इसमें जनता बिना किसी भेदभाव के अपने प्रतिनिधि को चुनती है जो सरकार चलाती है। इसलिए जो संसदीय शासन पद्धति होती है वो जनता की ही शासन पद्धति होती है क्योंकि जनता ही इनडायरेक्ट वे में सरकार को चलाती है। उसके बाद तीसरा हमारा प्रश्न दिया गया, थर्ड हमारा क्वेश्चन है कि राज्य सरकार के या सरकार को कह लीजिए या राज्य के कह लीजिए कि मुख्य अंग कौन कौन से होते हैं, इनके कार्य क्या क्या होते हैं। तो सरकार के मुख्य तीन अंग होते हैं। पहला विधायिका, इसका प्रमुख काम है, प्रमुख जो कार्य है वो क्या है, कानून निर्माण करना। दूसरा आपका प्रमुख कारण नहीं है, कार्य आएगा, ओके, यहाँ पे भी कार्य रहेगा, यहाँ पर भी कार्य। उसके बाद कार्यपालिका आ गया दूसरा अंग। कार्यपालिका का मुख्य कार्य क्या है, प्रमुख कार्य कानूनों को लागू करना। उसके बाद तीसरा न्यायपालिका, न्यायपालिका का प्रमुख कार्य क्या है, न्याय प्रदान करना और कानून की व्याख्या करना। ठीक, बस इतना ही लिखना है आपको, नाम लिखना है विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और इनके एक एक प्रमुख कार्य लिखने हैं। तो विधायिका का प्रमुख कार्य कानून का निर्माण करना, कार्यपालिका का कानूनों को लागू करना और न्यायपालिका का न्याय प्रदान करना और कानूनों की व्याख्या करना। उसके बाद चौथे प्रश्न को देखते हैं। चौथा जो हमारा प्रश्न दिया गया, शक्तियों के बंटवारे से आप क्या समझते हो, ये हमें बताना है और यह क्यों आवश्यक है ये भी हमें बताना है। तो संविधान के अनुसार शक्तियों का सरकार के तीन प्रमुख अंगों और सरकार के विभिन्न सत्रों के बीच में शक्तियों का बंटवारा है, उसे हम सत्ता की साझेदारी कह सकते हैं। ओके, यानी शक्तियां हैं वो आपस में बांटे गए। कैसे? सरकार के तीन अंगों की बात की उसमें, और सरकार के अलग लेवल होते हैं, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, केंद्रीय सरकार, फिर राज्य सरकार, फिर स्थानीय सरकार, ऐसे भी बंटी हुई, दो तरीके से बंटी हुई। ठीक, इसे क्या बोलते हैं? इसे हम सत्ता की साझेदारी भी कह सकते हैं। अब ऐसा क्यों किया गया? शक्तियों के दुरुपयोग को रोकने के लिए और शक्ति संतुलन के लिए शक्तियों का बंटवारा किया गया। ठीक, तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान इंपॉर्टेंट वर्कशीट। आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक करना है, शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।